नमस्कार मेरा नाम ग्यानिश्च्वर है और आप देख रहे हैं लाइफ्टिज डॉट इन आपको पता है कि बेगुश्राय के सांसद भोला सिंग जिनका निधन कल रात 19 अक्टूबर को दिल्ली में हो गया था अंति म्यात्रा 21 अक्टूबर को बेगुश्राय में निकलेगी लेकिन इसके साथ ही बेगुश्राय की सियासत भी गर्म हो गई आपको पता है कि बेगुश्राय बिहार का बरा राजिति का खारा है अभी भोला वागो की अंती में आता निकली भी नहीं कि लोगों ने चुनाओ की चर्चा सुरू कर दी क्योंकि नियम कानून की जानकार लोग कहने लगे कि बेगुसराय में उपचुनाओ भी हो सकता है तो बेगुसराय में उपचुनाव होगा की नहीं होगा इस बारे में हमने परताल करने की कोशिस करी क्योंकि आज सुबह से ही बेगुसराय से कई सारे कॉल्स आ गये थे जिसमें यह कहा जा रहा था कि क्या लोगसभा चुनाव मतलब अप्राइल 2019 के लोगसभा चुनाव के पहले बेगुसराय में लोगसभा के उपचुनाव हो सकते हैं क्योंकि यह सीट खाली हो गई है तो अभी हमारे अभी है मैं दिल्ली में संपर्क में था तो अभी से कुछ दिर पहले दिल्ली के न्यूज फोटल इन खबर के एडिटर रिटेस भर्मा जो बेगुसराय के ही रने वाले हैं उन्होंने भारत के पुर्व चुनाव आयुक्त एचेस ब्रह्मा से बात करी है एचेस ब्रह्मा ने चुनाव के नियवों के बारे में बताया है और उन्होंने एसपस कर दिया है कि बेगुसराय में उपचुनाव नहीं होगा कारण यह की नियम जरूर है कि 6 महीने के भीतर रिक्ती भरी जाए बैकेंसी भरी जाए लेकिन बेगुसराय के साथ इसती यह है कि अपरेल 2019 में चुनाव होने है तो नियम यह कहता है कि 6 महीने के भीतर की रिक्ती तब नहीं भरी जाएगी जब एक साल के भीतर पुर्ण चुनाव होना है मतलब 5 साल का चुनाव होना है तो आप देख रहे हैं कि भोला भागो का निधन 19 सक्टूबर की रात में हुआ है और 2014 में 6 अपरेल को बोटिंग सुरू हो गई थी तो 6 महीने का समय उधर बचा है और एक साल के भीतर ही पुर्ण मतलब देश का आम चुनाव होना है तो ऐसे इस्थिति में बेगुसराय में उप चुनाव नहीं होगा बेगुसराय के सियासत भी बहुत तेज है क्योंकि कनहिया कुमार चुनाव लगने को आ गए है देश भर की नजरे हैं रोज कुछ ने कुछ होता रहता है बेगुसराय में तो आपको यह स्पस कर दें और बेगुसराय के जितने लोग बेचैन ही है जानने वोग क्या कि बेगुसराय में उप चुनाव होगा क्या लोग सभा के आम चुनाव के पहले ही कनहीं आकोबार वहां से चुनाव लगने आएंगे तो नहीं बेगुसराय में उपचुनाव नहीं होगा ठीक इसी तरीके से कटिहार में भी उपचुनाव नहीं होगा जहां से NCP के सांसत तारीक अनबर ने राफल के मुद्दे पर इस्तिफा दे दिया है और चर्चा है कि वे कॉंग्रेस में सामिल होने जा रहे हैं तो चुनाव आयोक के जानकारों ने चुनाव आयोक के नियमों के हिसाब से यह एसपस कर दिया है कि बिहार की बेगुसराय और कटिहार में अभी उपचुनाव नहीं होगा जब 2019 में आम चुनाव होंगे तो नियत तारीपर और नियत समय पर ही चुनाव संपन कराए क्योंकि आम चुनाव में एक साल से कम का बक्त रहा गया है इसलिए 6 महीने वाला नियम यहां सिथिल होता है और चुनाव कराए जाने के जरूत नहीं है तो यह बड़ी ख़वर थी आप बने रहें लाइव सिथिज डॉटिन के साथ आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर स